साथियों नमस्कार। आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली अलग अलग तरह के न्यू न्यू केसेस लेकर आता ही रहता हूँ। तो आज जैसा कि आप देख सकते हैं ये गाय है और तीन महीने की ओनर बता रही हैं कि प्रेग्नेंट है। तीन महीने पहले इसको टीकाकरण किया गया था। तो आज आपके साथ शेयर करेंगे कि क्या ये प्रेग्नेंट है या फिर नहीं और किस तरह से गाय में पीडी की जाती है और किन एक बातों का ध्यान देने की ज़रूरत होती है। तो ये बातें आज की इस वीडियो में हम आपके साथ एक एक करके शेयर करेंगे। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वेटनरी के रिगार्डिंग चाहे थ्योरी हो, चाहे मेडिसिन हो, चाहे प्रैक्टिकली ट्रीटमेंट हो, हर एक चीज़ के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और किसी भी तरह का डाउट रहता है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं। तो गाइज़, हमेशा जो प्रेगनेंसी को डायग्नोस किया जाता है वो थ्री मंथ की आपको करनी चाहिए, यानी कि नब्बे दिनों के लगभग। और इस टाइम ओनर बिल्कुल पूरा इसको थ्री मंथ कंप्लीट हो गए हैं, तो इसको यहाँ पर हम पीडी कर रहे हैं। और आप आराम से पीडी करें, मतलब कि बिल्कुल तसल्ली बख्श जो है आप गाय की पीडी करें। हड़बड़ी में नहीं करेंगे तो आप सही तरह से जो ओनर को रिज़ल्ट नहीं बता पाएंगे। अगर प्रेग्नेंट है तो आप बिल्कुल सिंपली बता दीजिए कि हाँ जो आपकी गाय है वो गाभिन है। अगर प्रेग्नेंट नहीं है तो कोई भी डाउट ना रखते हुए आप डायरेक्ट पशुपालक को बता दीजिए कि आपकी जो गाय है वो प्रेग्नेंट नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर गाय शरीफ है तो इसीलिए हमने इसको किसी भी तरह से ज़्यादा रिस्ट्रेन नहीं किया है, सिर्फ ओनर ही इसको पकड़ के रखे हुए हैं। तो यहाँ पर हम इसकी जो पीडी है वो बिल्कुल तसल्ली बख्श कर रहे हैं। और यहाँ पर साथियों मैं आपको एक बात और भी बता दूँ कि आपको बहुत ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है या बहुत ज़्यादा आपको जो है अंदर जो है हाथ को इस तरह से नहीं घुमाना है। बिल्कुल सिंपली क्या करना है कि अंदर हाथ डाला, जितना भी गोबर है उसको बाहर निकाला और उसके बाद सर्विक्स को पकड़ते हुए धीरे धीरे करके आगे गए। आगे आप हॉर्न को फील करें, जिस हॉर्न में ओव्यूलेशन हुआ होगा उसमें स्वेलिंग होगी और वो एक फुटबॉल की आकृति के बराबर तीन मंथ तक हो ही जाता है। तो अगर प्रेग्नेंट है तो आप उसको बता दीजिए। तो इस तरह से आप पीडी कर सकते हैं।